दोस्तों, चाता बारिश नहीं रोक सकता, किन्तु बारिश में खड़े रहने का सहस अवस्य देता है ठीक इसी प्रकार, आत्म विश्वास सफलता की गारेंटी नहीं है किन्तु संघर्स करने की प्रेरना आवस्य देता है दीपक बोलता नहीं, उसका प्रकास परिचे देता है ठीक उसी प्रकार, आप अपने बारे में कुछ न बोलो अच्छे कर्म करते रहो, वही आपका परिचे देंगे जिसकी नेती अच्छी होगी, उसकी हमेशा उन्नती होगी मैं स्रेष्ट हूँ, यह आतों विस्वास है लेकिन सिर्फ मैं ही स्रेष्ट हूँ, यह एहंगार है लोग चाहते हैं कि आप बहतर करें लेकिन यह भी सत्ते हैं कि वो कभी नहीं चाहते कि उनसे बहतर करें दो हाथों से हम पचास लोगों को नहीं मार सकते पर दो हाथ जोड़कर हम करुणों लोगों का दिल जील सकते हैं कोई भी व्यक्ति तुम्हारे पास तीन कारणों से आता है भाव से, अभाव से, प्रभाव से यदि भाव से आया है तो उसे प्रेम दो अभाव में आया है तो मदद करो और यदि प्रभाव में आया है तो प्रसंद न हो जाओ कि प्रमात्मा ने तुम्हें इतनी चम्ता दी है नेतर केवल दिर्ष्टी प्रदान करते हैं प्रंथु हम कहां क्या देखते हैं ये हमारी मन की भावना पर निर्भर करते हैं मन का खोट कुई की पानी की तरह होता है जितना भी निकाल लो खत्म नहीं होता जीवन में जो बात खाली पेट और खाली जेव सिखाती है वो बात कोई युनिवर्सिटी या सिक्छक भी नहीं सिखा सकते कभी किसी को खुष करने का मुका मिले तो छोड़ना मते दोस्त बड़े नसीव वाले होते हैं जो किसी के चेहरों पर मुस्कुराहट देपाते हैं कितना अजीव है ना 84 लाख जीवों में एक मानव ही धन कमाता है लेकिन कोई जीव कभी भुखा नहीं मरता हौर मानों का कभी पेट नहीं वड़ता रेस में जीतने वाले घोड़े को तो ये पता भी नहीं होता कि जीत वास्ता में क्या है वो तो केवल अपनी मालिक के दोरा दी गई तकलीफ की वज़़से ही दोड़ता है इसलिए यदि आपके जीवन में कभी कोई तकलीफ आए तो समझ लेना कि आपका मालिक आपको जिताना चाहता है जहां से हमारा स्वार्थ समाप्त होती है वही से हमारी इंसानियत आरंब होती है जिन्दगी के लिए एक प्यादरीन सोच रखो हर एक की सुनो पर हर एक से कुछ न कुछ सीखो क्योंकि हर कोई सब कुछ नहीं जानता लेकिन हर एक कुछ न कुछ जानता है रिष्टों की सिलाई अगर भावनाओं से हुई है तो तूटना मुस्किल है और अगर स्वार्थ से हुई है तो टिकना मुस्किल है अगर लोग आपकी अच्छाई को आपकी खमजोरी समझने लगते है तो ये उनकी समस्या है आपकी नहीं आप आईना हो आईना बने रहो फिक्र वो करे जिनकी सकले खराब है सरदाज जान देती है नम्रता मान देती है और योग्यता अस्थान देती है पर तीनों मिल जाए तो व्यक्ति को हर जगा सम्मान देती है